Hello student, myself Jyoti. Hope you are all fine. So welcome to my YouTube channel Learning with Fun. Today we are going to read भासा की परिभासा और उसके प्रकार. आज ये पढ़ेंगे भासा की परिभासा. तो आए शुरू करते हैं. भासा वह साधन है. वह साधन है जिसके जिसके द्वारा मनुश्य बोलकर लिखकर सुनकर वह पढ़कर अपनी मन के भाउं का आदान प्रदान करता है. भासा क्या है? तो भासा की परिभासा भासा वह साधन है जिसके द्वारा मनुश्य बोलकर सुनकर लिखकर वह पढ़कर अपनी मन के भाउं का आदान प्रदान करता है. कैसे आद करेंगे? भासा वह साधन है जिसके द्वारा मनुश्य बोलकर सुनकर लिखकर वह पढ़कर अपने मन के भाउं का आदान-प्रदान खड़ता है. अब हम देखेंगे भासा के प्रकार भासा के प्रकार भासा के प्रकार भासा के तीन प्रकार होते हैं. भासा के तीन प्रकार होते हैं. पहला क्या है हमारा मौखिक भासा मौखिक भासा दूसरा है लिखित भासा लिखित भासा तीसरा है संकेति भासा भासा के तीन प्रकार होते हैं. पहला मौखिक भासा दूसरा लिखित भासा तीसरा संकेति भासा आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो फिलिब उसे लाइक सस्क्राइब और कमेंट जरूर करें. थैंक यू फर वाचिंग झाले के वाचिंग